हलो, दिस इस जगदंबा सिंग, वेलकम्स यू अल इन पॉलिटिकल साइंस क्लास, वी अर कंट्यूनिंग चैप्टर नंबर थ्री, विच इस पॉलिटिक्स अफ प्लान डेवलप्मेंट, और दिस इस गूंग तो बी नाइथ पार्ट, जैसे कि हम लोगों ने प्रिविएस व हम लोग प्रिविएस वीडियो में भी किये, और हम लोगों ने देखा उसमें कि किस तरह से एग्रिकल्चर और इंडस्ट्री के छेत्र में अलग-अलग विचार थे लोगों के, और आज जो की कॉंट्रोवर्सी को हम लोग देखने जा रहे हैं, वो है पॉब्लिक वर्सेस प्राइवेट सेक्टर, कुछ लोगों का ये मानना था कि सरकार को पॉब्लिक सेक्टर को बढ़ावा देना चाहिए, और कुछ का मानना था कि गवर्मेंट को प्राइवेट सेक्टर को प्रोथसाहन देना चाहिए, इस कॉंट्रोवर्सी को हम लोग एलबरेट करके देखें जो दो development के path होते हैं इन दोनों में से किसी भी path को इंडिया ने नहीं आपनाया ये दोनों path बिल्कुल different हैं एक private property की बात करता है और एक socialist धन से development की बात करता है तो ये capitalist और socialist दो तरक economy जो है ये differentiate करती है एक दुसरे को एक private sector को और एक public sector को तो आईए समझते हैं कि इंडिया ने इन दोनों path में से किसी भी path को preference नहीं दिया इसमें पून रूप से जो देश की economy है वो capitalist हो जाती है और वहाँ पर development जो है वो पूरी तरह से private sector पर depend करता है और दूसरी जो दूसरा जो तरीका है इसमें प्राइवेट परपर्टी का कोई concept ही नहीं होता है वहाँ सारे कुछ states के होते हैं यानि government का अंतरगत आते हैं तो ऐसा development को हम लोग socialist model कहते हैं तो एक तरह प्राइवेट प्राइवेट परपर्टी का concept और एक तरह state property का concept यह दोनों differences थे capitalist model में और socialist model में elements from both these models were taken and mixed together in India यह दोनों जो तरीके हैं दोनों जो models हैं एक capitalism का model दूसरा socialism का model इन दोनों में से कुछ अच्छी चीजों को अच्छे तरीकों को इंडियन economy में सामिल कर लिया गया इसलिए कहा जाता है कि इंडिया ने एक mixed economy को अपनाया हुआ है यहाँ पर private property का भी concept है और state owned चीजे भी हैं जिसको state owned करती है और उसको govern करती है तो दोनों ही तरकी economy इंडिया में mixed रूप से देखी जाती है इसलिए इंडियन economy को हम लोग एक mixed economy के रूप में जानते हैं अब यह mixed economy क्यों अपनाई गई तो और यह कैसे काम करती है यह कैसे काम करती है यह mixed economy अपना तो ली गई इंडिया के लिए उसमें से कुछ अच्छी चीजे capitalist model से लिया गया कुछ socialist model से लिया गया लेकिन अंतत्य यह work कैसे करता है इसको जरह हम लोग समझते हैं कि much of the agriculture trade and industry were left in private hand ज्यादा तर agriculture यानि lands जो होंगे वो private property होंगे लोगों के और उन पर individuals अपना agriculture का काम करेंगे trade का काम individuals करेंगे यानि जो भी वैपार का काम है दुकान खोलना या वैपार करना यह सारे काम individuals अपने अस्तर पर करेंगे उसके बाद industries were left in private hand जितने भी industries हैं उन में से जादातर industries private hand में रहेंगे और उसको individuals चलाया करेंगे यह एक concept था और दूसरी तरफ the state controlled key heavy industries state जो है कुछ heavy industries को जिनको basic industries भी कहते हैं उनको control करेगी जैसे electricity है coal mines है इस तरह की जो heavy जो basic industries है उन पर government का control होगा provided industrial infrastructure और जो भी infrastructure इसके लिए बनाने होंगे वो government बनाएगी regulate trade and made some crucial interventions in agriculture और trade का rule और regulations सब government तै करेगी उसके साथ साथ जो crucial interventions agriculture के छेतर में लेना है जैसे dam बनाना है या irrigation के लिए canals का project है ये सारा कुछ government handle करेगी तो इस तरह से government ने कुछ division अपना लिए कि agriculture individuals करेंगे लेकिन उसके लिए एक infrastructure की जो ब्यवस्ता है जैसे dam और canals वेगरे किस्ति है या जो खाद है फर्टिलाइजर्स है उनको प्रोवाइड कराना government का काम होगा agriculture के छेतर में और trade जितने होंगे वह सारे trade इंडिविजुल्स करेंगे इंडस्ट्री ज्यादा तर इंडस्ट्रिया प्राइवेट हैंड में होंगी लेकिन कुछ basic industries पर control government का होगा जो basic industries जैसे coal mines electricity वेगरा इन पर government का पकट government की होगी और infrastructure के छेतर में government का काम होगा सबके बनाना और यातयाद की सुगधाओं को प्रोवाइड करना railways government के हाथ में होंगी उसके अलावा regulate trade and made some trade के लिए जो rule और regulations होंगे वो government के हाथ में होंगे प्लस जो agriculture के लिए बड़े-बड़े projects होंगे जैसे canal बनाना और irrigation का काम को देखना dams वगरा बनाना यह सारा काम government के आपने under में रखेगी तो इस तरह से इंडिया में एक mixed economic ले लिया गया एडप्ट किया गया कुछ चीजे capitalist economy model से लिए कुछ socialist model से लिए और एक mixed economy तयार हो गई इंडिया के लिए a mixed model like this was open to criticism from both the left and the right अब जैसे कि जानते हैं हम लोग की right ideology capitalist लोगों के साथ होती है capitalist economy को मानने वाले लोग जो होते हैं वो right wing कहे जाते हैं और जो socialist economy को follow करते हैं या ideology को follow करते हैं they are called leftist तो ये left और right का जो दोनों wing का control था उसको government सही करने की कोशिश कर रहे थी उसमें एक equilibrium अस्थापित करने की बात थी कि दोनों में अस्थाई तो आये दोनों follow बराबर हो ये कोशिश थी government की इसलिए government ने mixed economy को अपनाया था तो criticism भी दोनों के तरफ से आ रहे थे तो आये इस criticism को एक एक करके हम लोग उसको identify करते हैं कि किस तरह के criticism किये जा रहे थे उस दोर में अधिक्र प्रवाइट सेक्टर प्रवाइट सेक्टर उनका ये मानना था क्रिटिक्स का कि जो पॉब्लिक सेक्टर है उसको बहुत स्पेस दिया गया है वीटन प्रवाइट प्रवाइट सेक्टर प्रवाइट गया है जिसमें उनको ग्रों करने में जिक्त आने वाली है प्रवेस्टर ग्राट उनका ये मानना था कि प्रवाइट सेक्टर का इंविस जो इनक्रेस्ट वह बहूत cancelled है और उसने बहुत सारे हर्डल्स खड़े कर दिया है फॉर दा प्राइवेट सेक्टर से सच अब यह हर्डल्स कौंग से हैं उनको बताया जा रहा है कि सच बहुत सारे दिक्कते होती हैं प्राइवेट सेक्टर के लिए उनको ऑफिसों के चक्तर काटने पड़ते हैं और बहुत सारे दिक्कत लेने में और पर्मिट लेने में वह करते हैं अब गौर्मेंट ने उसमें बैंक कर दिया था उनको बहुत कम्पोटिशन अकरना पड़े यह सोच चैके गव्रमेंट ने इंपोर्ट को बैंक कर ड़ाइब सेटर है तो अब यह कंपूटिशन हो चुका था अगर बाहर से भी किज़िए डॉमस्टिशन रही है वो चीज़ अगर बहुत है तो डॉमस्टिक मार्केट को की कउपूटिशन फेस्ट करना पड़ता है लेकिन अगर इंपोर्ट को ही रोक दिया जाए कि वाल क्वालिटी अच्छी आए तो इन सब चीजों को हतुत साहित कर रहे थी जो इंपोर्ट पे रोग लगाया गया गया गवर्मेट प्राइवेट सेक्टर हब नो इनिसियाटिव देर प्रोड़क्ट एंड मेक देम चीपर ना तो वह चीप बना रहे थे और नहीं अपने क्वाल प्राइवेट सेक्टर के बारे में किये जाते हैं कि प्राइवेट सेक्टर को बहुत प्रोप साही नहीं किया गया for good We will see what critics thought about the public sector There were critics who thought that the state do not do enough इनका ये मानना था कि सरकार public sector में बहुत कुछ करने वाली नहीं है यानि कि जितना सरकार में ability है कि वो जितनी चीज़े कर सकती है इनको उमीर नहीं थी कि सरकार उतना कुछ कर पाएगी They pointed out that the state did not spend any significant amount for public education and healthcare उनका ये कहना था है कि इन plans में public sector ने कोई भी निवेश कोई भी बड़ा निवेश education और healthcare के sector में नहीं किया है ये इस बात को दिखा रहा है कि सरकार बहुत कुछ करने वाली नहीं है प्राइवेट पॉब्लिक सेक्टर The state invented only in those area where the private sector was not prepared to go उनका ये भी मानना था कि public sector वहाँ पे establish हो रही है जहां private sector नहीं जाना चाहती है या प्रिपेर नहीं है private sector उन छेत्रों में जाने के लिए जिन छेत्रों में private sector नहीं जाने के लिए तेयार है वहाँ पर public sector को सरकार ले करके जा रही है The state helped the private sector to make profit instead of helping the poor उनका एक और इल्जाम ये था कि सरकार जो है वह private sector को profit बनाने में मदद कर रही है ना कि private sector poor को help कर रहा है यानि कि poor के help करने के बजा है private sector के लोग पैसा कमाने में लगे हुए है और सरकार भी, state भी उनकी मदद कर रही है The state intervention ended up creating a new middle class that enjoyed the privilege of high salary without much accountability उनका ये भी कहना था कि किवल एक middle class को ये public sector खड़ा कर रही है और जिसका उदेश जो है वो है कि सारे privileges का फायदा उठाय जाए और high salary प्राप्त की जाए और जिम्मेवारी जिसके जिम्मे कुछ भी ना हो यानि कि ये एक ऐसे work को पैदा कर रही है जिसको critics middle class कह रहे है और ये एक ऐसा class है जो सारे privileges उठा रहा है सरकार के द्वारा प्राप्त सारे privileges इसको मिल रहे है उची salary मिल रही है लेकिन इसकी accountability नहीं है ये किसी भी चीज के लिए जवाब दे है ही नहीं सिर्फ इसका काम है कि privileges को गेन करो और ज्यादा मात्रा में salary को गेन करो पब्लिक सेक्टर से तो ये कुछ चीजे थी जो critics का कहना था कि public sector इस तरह से लोगों को चीजों को बढ़ावा दे रही है जो private sector के तरफ filter दिखाई देता है तो आए conclusion के तौर पर देखते हैं कि क्या चीजे सामने आ रही है तो conclusion के तौर पर हम लोग ये कह सकते हैं कि दोनों तरह के critics थे एक तो वर्ग ऐसा था जो mixed economy को अच्छा मानता था और दूसरा वर्ग ऐसा था जो mixed economy को अच्छा नहीं मानता था तो जो लोग अच्छा नहीं मानते थे mixed economy को वो कहा करते थे mixed economy is a society in which the process of committing society कि यह जहां पर जिस society में mixed economy पाए जाती है ऐसा लगता है कि यह society suicide commit करने जा रही है और दूसरी तरफ जो positive थे mixed economy को लेकर critics उनका कहना था कि the new mixed economy looks for the surgesity between the public and private sector यह ऐसा balance बनाने वाली चीज़ है जो एक तरफ private sector को भी लेकर चलती है और एक तरफ public sector को लेकर चलती है तो यह economy ऐसा ही है जो दोनों ही तरफ balanced होती है और यह सबसे अच्छी economy माने जाती है तो planning के दोरान हम लोगों ने जो चीज़ें देखी वो यह थी कि poverty did not decline substantially during this period यानि planning के period में जो poverty की गिरावट थी वो बहुत तेजी के साथ नीचे नहीं गिरी और the proportion of the poor reduced लेकिन proportion में poor's की संख्या कम होई in the period but their numbers kept up going लेकिन उनकी संख्या लगातार बोड़ती रही उसमें रुकावट नहीं आई तो हम यह कह सकते हैं कि इंडिया ने एक mixed economic को लिया और एक balance स्थापित करने की कोशिश की कि socialism और capitalism को balance करके चला जाए तभी एक सही रूप में growth मिल सकता है किसी country को तो उसमें जैसे कि 70 साल हो चुके हैं 75 साल और हम दों देख रहे हैं कि इंडिया लगातार grow कर रहा है और अब पाँचवी बड़ी economy वर्ल्ड की बन चुकी है इंडिया तो यह कहना कि mixed economy को अपनाना गलब था यह बिलकुल सीरे से खारीज करने वाली बात होती है तो उमीद बचों कि आपको सारा कुछ समझ में आया होगा यह controversy तो अपने दोस्तों के साथ शेर किजिए लाइक किजिए वीडियो को और सब्सक्राइब किजिए थैंक यू